आप एक अच्छी पत्नी इस साधार पर नहीं बन सकती कि आपकी माँ अच्छी पत्नी कैसे बनी थी? स्थितियां बदल गई हैं, उम्मीदें बदल गई हैं. सबसे बड़ी गलती मानफ्ता ने ये की थी कि उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि शाधियां स्वर्ग में तैह होती हैं, इसलिए ये इतनी उलज गई हैं. आपने ये रिष्टा इसलिए बनाया क्यूंकि आपको इसकी सक्त जरूरत ही हैं न? अगर आप ये समझते हैं और इसके लिए हमेशा आभारी हैं, तो आप इसे अच्छे से सम्भालेगें. हमारा केंद्र अमेरिका के टेनेसी में हैं. टेनेसी एक थोड़ा अलग तरह कराचे है. मेरी मकाउस्की, ये रुमेनियन तो नहीं, ठीक, मेरी मकाउस्की की शादी हुई. और अपने हनीमून के बाद वो घर आये और उसने अपने पती को डराया कि वो खाना खुद बनाने वाली. अब माफ किजी, उसने कहा कि वो नए पती के लिए खाना बनाएगी. और पती काम से घर आया और उसने खाना परोसा. और उसने अपने मूँ में डाला और धीरे धीरे चबाते चबाते एक गहरे विचार में खो गया. फिर वो इस खाने के बारे में बहुत खुश थी और बोली, मुझे मेरी माने सिर्फ दो चीजें पकाना सिखाई हैं. तो पती उसके और देखकर बोला, डालिंग, ये उनमें से क्या है? तो आपकी माताएं और आपकी दादियां अच्छी पत्नियां कैसे बनी? मुख्य रूप से ये माना जाता था कि एक आदमी के दिल का रास्ता उसके पेट से होकर जाता है. आज आपके पती उबरीट्स को फोन करते हैं, और जो भी, क्विक फिक्स वगेरा और स्विगी, जो भी हो, तो आप एक अच्छी पत्नी उस आधार पर नहीं बन सकती कि आपकी दादी मा अच्छी पत्नी कैसे बनी थी? आप एक अच्छी पत्नी उस आधार पर नहीं बन सकती कि आपकी मा अच्छी पत्नी कैसे बनी थी स्थितियां बदल गई, उम्मीदें बदल गई है अब बात पेट की नहीं रही है कुछ लोगों के लिए अब बात दिमाग की है कुछ लोगों के लिए अब बात और नीचे चली गई हाँ तो आप वो मत कीजे मुख्य रूप से पती और पत्नी का मतलब क्या है क्योंकि आप तयार नहीं है ज्यादा तर लोग तयार नहीं इस दुनिया के बहुत कम लोग तयार है कि जीवन का सफर बिलकुल अकेले तै करें वो अपने भीतर अच्छे से व्यवस्तित हैं पूरी तरह से उन्हें कभी नहीं लगता कि उनके जीवन में कोई कमी है क्योंकि उन्होंने खुद को ऐसा बना लिया है लेकिन ज्यादा तर लोगों को किसी दूसरे व्यक्ति का साथ चाहिए या तो भावनात्मक रूप से, मानसिक रूप से इनसानों में जरूरते होती हैं शारीरिक जरूरते, मानसिक जरूरते, भावनात्मक जरूरते मुश्किल है जिसके साथ आप अपनी हर चीज पांट सकें अपना शरीर मन भावनाएं सब कुछ तो यही सोच है इसे व्यवस्तित इसलिए किया जाता है ताकि हर बार जब थोड़ा सा टकराव हो तो आप अलग न हो जाएं इसलिए थोड़ा बंधन बनाया गया ताकि बहुत नहीं यहां होती है अगर आप देखें कि शादियां हम बनाते हैं और हम अपनी जिम्मेदारी लें तो हम इसे काम्याब बना सकते हैं लेकिन यह तो स्वर्ग में बनी है यहां के लिए ठीक नहीं है क्योंकि यह दूसरे ग्रह की चीज़ है सब कुछ उलच जाता है क्योंकि आपको लगता है कि यह कहीं और किसी और के द्वारा बनाई जाती है अगर आप समझते हैं कि यह आपके द्वारा आपकी खोशाली के लिए आपकी जरूरतों और अदेशियों को पूरा करने के लिए बनाई जाती है तो आप इस जीवन के सफर में कम से कम टकराव और संगर के साथ जा सकते हैं तब आप इसे ज्यादा समझदारी से संभालेंगे है ना और आज के युग की जरूरतों के अनुसार ना की वैसे जैसे आपकी दादी माने शादे निभाए थी आप वैसे नहीं कर सकते क्योंकि उम्मीदें और स्थितियां पूरी तरह से बदल गई हैं त लेकिन वो उनकी तरव से है जहां तक आपका सवाल है आपने ये रिष्टा इसलिए बनाया क्योंकि आपको इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है अगर आप ये समझते हैं और हमेशा आभारी हैं कि कोई और आपकी जरूरत को पूरा कर रहा है तो आप इसे अच्छे से संभाल होगा अगर आप सोचते हैं कि आपको मेरी जरूरत है तो मैं आपका लाब उठाऊंगा नहीं ये आपके द्वारा किसी से खुशी निचोडने या किसी के द्वारा आप से खुशी निचोडने के बारे में नहीं हैं अगर दो खुश लोग मिलते हैं तो उनके बीच कुछ स तो दुख बढ़ जाएंगे जाएंगे